Hello viewers, welcome to AP sir classes. AP sir classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं दसवीं कक्षा के विज्ञान का पहला अध्याय यानी रसायन विज्ञान का पहला अध्याय, जिसका नाम है रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण। यह पूरा का पूरा हिंदी मीडियम के लिए पूरा वीडियो बनने वाला है, तो वीडियो को स्टार्ट करें हम। तो रासायनिक विज्ञान की रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण हमारा होती है ऐसे परिवर्तन जिसमें नए गुणों वाले पदार्थों का निर्माण होता है वह रासायनिक परिवर्तन कहलाते हैं, यानी रासायनिक अभिक्रिया कहलाते हैं। अगर जो हम बात करें कार्बन और ऑक्सीजन जैसे मिलते हैं तो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड। तो आप देख सकते हो कि ये तो सॉलिड था, ये गैसियस फॉर्म में था और ये देखिए गैसियस फॉर्म में एग्जिस्ट हो रहा है। तो एक नया पदार्थ या नए गुणों वाला पदार्थ देखने को मिलेगा, यही अपने आप में क्या है, रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है। अब कोई रासायनिक अभिक्रिया हुई है, जैसा भी मैंने यहाँ पर किया सी प्लस का O two gives C O two मैंने बनाया, तो यह सी ओ टू बनने के प्रोसेस में आप देख सकते हो कि ऐसे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में हिस्सा लेते हैं वह अभिकारक कहलाते हैं। जैसे यहाँ पर हिस्सा कौन ले रहा है, सी प्लस का ओ टू, तो यह अपने आप में रिएक्टेंट कहलाएंगे यानी अभिकारक कहलाएंगे। और ये पूरा का पूरा भाग जो ऐसे पदार्थ जिनके निर्माण जो है रासायनिक अपक्रिया में होता है वो अपने आप में उत्पाद कहलाते हैं यानी प्रोडक्ट कहलाते हैं। आई होप इतने समझ में आ गया होगा कि रासायनिक अपक्रिया होता क्या है। अब हम बात करें अगर जो रासायनिक अपक्रिया हमारे इर्द गिर्द में कहाँ देखने को मिलती है, तो हमारे देख सकते हैं उसके उदाहरण यहाँ पर है कि हमारे भोजन का जो पाचन होता है वह भी रासायनिक अपक्रिया का एक उदाहरण है। श्वसन क्रिया भी रासायनिक अपक्रिया का एक उदाहरण है। लोहे का जंग लगना भी अपने आप में एक रासायनिक अपक्रिया का उदाहरण है। मैग्नीशियम के जो फीते हैं उसका जलना भी अपने आप में जो रासायनिक अपक्रिया का उदाहरण है। दही का बनना, दही का बनना भी अपने आप में रासायनिक अपक्रिया का एग्जाम्पल है। अगर जो हम बात करें रासायनिक अपक्रिया बनी है तो उसका प्रोसेस कैसे पता चलेगा कि कोई रासायनिक अपक्रिया संपन्न हुई है, तो उसका प्रक्रम यानी उसका प्रेक्षण पता करने के लिए पहला चीज़ ये होना चाहिए अवस्था में परिवर्तन होना चाहिए, चेंजिंग इन स्टेट। दूसरा क्या होना चाहिए, रंगों में परिवर्तन होना चाहिए। तीसरा ये होना चाहिए तापमान में परिवर्तन। चौथा होना चाहिए गैसों का उत्सर्जन। ऐसे प्रक्रमों में से कोई भी एक प्रॉपर्टी अगर जो आप लोग देखने को मिल रही है तो अपने आप में रासायनिक अपक्रिया के प्रेक्षण है यानी कि परिवर्तन, इससे पता चलेगा कि रासायनिक अपक्रिया कोई संपन्न हुई है। क्योंकि केमिस्ट्री शब्द में ही आता है कि हमें टेस्ट नहीं करना है, टेस्ट करना है, परीक्षण करना होता है। और परीक्षण करने के दरमियान हम चखेंगे नहीं उसे, हमें सिर्फ और सिर्फ इन सभी अवस्थाओं में से कोई एक अवस्था निकलती हुई मिलेगी तो हमारा रासायनिक अपक्रिया हुआ है उसका पता हम लगा सकते हैं। अब हम बात करें रासायनिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन को दर्शाया कैसे जाता है, तो आप देख सकते हैं यह आपका शब्द समीकरण है। शब्द समीकरण का मतलब यहाँ हमने जिंक लिखा, सल्फ्यूरिक अम्ल लिखा। देखिए जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल मिलकर के जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस बन रही है। यह आपका एल एच एस है, यह आपका आर एच एस है। एल एच एस को अभिकारक कहते हैं, आर एच एस को उत्पाद कहते हैं। अगर जो इसको रासायनिक समीकरण में हम लोग बदलें, जैसा यहाँ आप देख पा रहे हैं, तो रासायनिक समीकरण में बदलने के बाद यहाँ क्या होगा, हमने इसका सिंबल लिखा है जडन, जडन प्लस का H two S O four gives Z N S O four plus H two gas. ये अपने आप में रासायनिक समीकरण देखने को मिलता है। आगे हम बात करें रासायनिक समीकरण क्या होता है, तो रासायनिक समीकरण की बात करें तो रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक समीकरण द्वारा निरूपित की जाती है। रासायनिक समीकरण में तीन तत्वों के प्रतीकों या अभिकारक और उत्पादों के रासायनिक सूत्रों और उनके भौतिक गुणों के साथ लिखा जाता है। उसके साथ साथ जरूरी यह भी है कि उसमें ताप, दाब, उत्प्रेरक आदि तीर के ऊपर लिखा जाए। अगर जो रासायनिक अपक्रिया के संतुलन की ये, ये तो उसकी प्रोसेस की बात होगी। रासायनिक समीकरण अगर जो है तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें जरूरी है, पहला उसका स्टेट भी पता होना चाहिए किस अवस्था में है। साथ ही साथ अगर जो ताप दाब की बात हो रही है तो वह भी आप लोगों के ध्यान में होना चाहिए कि कहाँ ताप हो रहा है, कहाँ दाब, क्या क्या चीज़ें लगेंगी इस अभिक्रिया में। तो ये सब चीज़ों के रासायनिक समीकरण देखने को मिलते हैं। अब रासायनिक अपक्रिया के संतुलन की बात करें तो रासायनिक अपक्रिया का संतुलन जो होता है द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार होता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम आपने कक्षा नाइन्थ में पढ़ा था। किसी भी रासायनिक अपक्रिया में द्रव्यमान ना तो निर्माण किया जाता है ना ही विनाश किया जाता है। यानी यहाँ पर जैसा आपने पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में, ठीक है, matter can not be created and can not be destroyed, तो ये वर्ड अपने आप में आता है। तो इसी के सिद्धांत से ही किसी भी समीकरण को बैलेंस किया जाता है। जैसा आप में है हीट एंड ट्रायल विधि, हीट एंड ट्रायल मेथड, जिसे बोलते हैं चरणबद्ध संतुलित करना, चरणबद्ध संतुलन विधि जो आप लोग देखते हो यहाँ पर। अब हीट एंड ट्रायल मेथड जो आप जानते हो उस प्रोसेस को मैंने यहाँ जैसे एक प्रोसेस बताया गया है उसको मैंने अपने एक तरीके से बताया, जैसे मैंने बताया मनोहर, मनोहर आप याद रख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। मनोहर मतलब होता है एम फॉर मेटल होता है, ए फॉर एंड होता है, एन फॉर नॉन मेटल होता है, ओ फॉर ऑक्सीजन होता है, एच फॉर हाइड्रोजन होता है, ए फॉर आगे बढ़ने से पहले आर फॉर रिपीट करें। अब ये बात जो मैंने बताई है इसको हम यूज करके भी देखते हैं कि कैसे हो रहा है। तो आप देखेंगे क्या कि यहाँ पर जो हमने मान लीजिए सी और उसके बाद हमने सी ए, आपने उसके बाद हमने ओ टू लिया और यहाँ बन जा रहा है सी ए ओ। तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि मेटल पहले बैलेंस करना होता है, तो मेटल हमारा कैल्शियम यहाँ पर भी एक है, यहाँ पर भी एक है, बैलेंस हो गया। नॉन मेटल यहाँ है नहीं तो मैं बैलेंस नहीं करना। ऑक्सीजन बैलेंस करने के लिए यहाँ पर ऑक्सीजन दो है, यहाँ पर अपने आप में ऑक्सीजन कितने हैं, एक ऑक्सीजन, तो यहाँ हम दो लगाते हैं। इस तरह से हमने बैलेंस किया। फिर मैंने यहाँ पर क्या लिखा वर्ड, आगे बढ़ने से हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन है नहीं, आगे बढ़ने से पहले रिपीट करें। रिपीट करेंगे तो देखिए दो कैल्शियम यहाँ पर हो गए, दो कैल्शियम लगा करके ऐसे बैलेंस किया जाता है। आई होप मनोहर मेथड आप लोग समझ गए होंगे कि मनोहर मेथड क्या होता है। अगर जो हम चरणबद्ध विधि यानी हिट एंड ट्रायल मेथड की बात करें तभी हम ये देख सकते हैं कि F E H two O और F E two O three into H two बन रहा है। तो यहाँ आप देखेंगे तो आपको नोट करने के लिए पहले आपको क्या करना पड़ा, इन्हें चरण के रूप में बदलना पड़ेगा, एल एच एस और आर एच एस। तो एफ ई देख सकते हैं यहाँ पर एक है, एच दो आपका है दो है, ओ आपका एक है, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर टू और ऐसे फोर देखने को मिलेगा। बैलेंसिंग की बात करें तो यहाँ हमें थ्री लगा देना, थ्री से मल्टीप्लाई, यहाँ हमें फोर से मल्टीप्लाई कर देना, जैसे ये दोनों इक्वल हो जाएंगे सभी के सभी। और यही प्रोसेस यूज करते हुए हमने पूरी समीकरण को देखिए यहाँ पर बैलेंस कर दिया, जैसा हमने ऊपर लिखा है यहाँ पर देखिए बैलेंस कर दिया गया, ठीक है। अगर जो बात करें तो ये क्रिया अभी अभी कहीं अधूरी है। क्यों अधूरी है? क्योंकि इसमें स्टेट हमने नहीं लिखा है। अभिकारकों में और जो उत्पाद है उनकी अवस्थाओं को हमने नहीं लिखा है।
अगर जो अवस्थाओं की बात करें, अगर जो कोई ठोस अवस्था में होता है तो उसके लिए एस लिखते हैं, कोई लिक्विड अवस्था में, द्रव अवस्था में तो एल लिखते हैं, कोई गैसीय अवस्था में तो जी लिखते हैं, कोई जलीय अवस्था में तो उसे ए क्यू लिखते हैं, ये देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर हमें एफ ई सॉलिड अवस्था में मिला था, एस लिखा हमने, और एच टू गैसीय अवस्था में मिला। अब गैसीय अवस्था में क्यों है इसके बारे में आप चैप्टर नंबर थर्ड में पढ़ेंगे, मेटल एंड नॉन मेटल, धातु और धातु नाम का एक चैप्टर है, उसमें आप देखेंगे तो यहाँ बताया जाएगा कि कोई ऐसा धातु है जो वेपर से रिएक्शन करता है, कोई ऐसा है जो लिक्विड से डायरेक्ट रिएक्शन कर लेता है, एच टू डायरेक्ट से रिएक्शन करता है, कोई भाप से रिएक्शन करता है जल के, तो वो चीज़ें बताई जाएंगी आपको यहाँ पर, और सभी स्टेट को यहाँ पर लिख दिया गया, ठीक है। यहाँ पर रिक्वायरमेंट क्या है, अगर जो कोई कैटलिस्ट होगा या प्रेस कैटलिस्ट यानी उत्प्रेरक और ताप दाब होगा तो वह भी आप लिखेंगे तीर यानी तीर के ऊपर, ठीक है। अब हम बात करें रासायनिक अपक्रिया के प्रकार की, तो रासायनिक अपक्रिया का पहला प्रकार जो होता है जिसे संयोजन अपक्रिया कहता है, इंग्लिश में कॉम्बिनेशन रिएक्शंस बोलते हैं या एडिशन रिएक्शन के नाम से देखने को मिलता है। अगर जो बात करें हम ये संयोजन अपक्रिया क्या होता है, तो एक इस अपक्रिया में दो या दो से अधिक अपकारक आपस में मिलकर सीधा एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, जैसे ए प्लस बी मिलकर के सी ही बना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उदाहरण में हम लोग का क्या होता है, उदाहरण में हम लोग का कोयले का दहन, आप देख सकते हैं कोयला हमारा जो होता है सी होता है, वो भी सॉलिड पार्टिकल ऑक्सीजन से रिएक्शन करने पर सी ओ टू बना। देखिए सिंगल एक ही उत्पाद बन रहा है, इसलिए आपका ये संयोजन अपक्रिया का उदाहरण होता है। जल का निर्माण, देखिए जल का निर्माण भी इसी तरह होगा, H two plus O two gives H two O. उसके बाद आपका देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आपका बुझा चूना है उसे बुझा, देखिए बिना बुझा हुआ चूना अनबुझा चूना यहाँ पर है, और उसके बाद उनमें वाटर डाला गया तो यहाँ पर बन गया बुझा हुआ चूना। तो ये देखिए आपका सिंगल एक ही उत्पाद का निर्माण कर रहा है। यहाँ पर रिएक्टेंट में दो लिए गए और प्रोडक्ट में हमारा एक ही बन रहा है सिंगल, तो अपने आप में क्या होता है संयोजन अपक्रिया होता है। देखिए हम जब रिएक्शन कराते हैं तो कहीं ना कहीं ऊर्जा हमें क्या होती है लेनी पड़ती है या ऊर्जा इनसे इमिट होती है। तो यहाँ जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होते हैं उसमें उष्माक्षेपी रिएक्शन कहलाते हैं। उष्माक्षेपी का मतलब उष्मा बाहर निकलना, इसको इंग्लिश में एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। तो एक्सोथर्मिक का जो याद करना है तो एक्सो मतलब मैंने बताया भी था इससे पहले वाले वीडियोज में कि एक्सो का मतलब होता है मम्मी बर्तन धुलती हैं तो उसमें से क्या निकलता है, एक्सो से बर्तन धुलती हैं तो उसमें से एनर्जी निकलती है। तो एनर्जी निकलना ही अपने आप में क्या कहलाता है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहलाता है। अब यहाँ पर याद कैसे करेंगे, तो यहाँ से जब अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण में के साथ साथ ऊर्जा का उत्पादन होता है तो अपने आप में एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। और अगर जो बात करें प्राकृतिक गैस का दहन हमारा एक एग्जाम्पल होगा, जैसे हमारा सी एच फोर है, ऑक्सीजन की कंडीशन में दहन किया गया, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर बना, देखिए उसमें यहाँ से बाहर निकल रहा है। हमारे श्वसन क्रिया भी अपने आप में क्या होती है, उष्माक्षेपी अपक्रिया है। क्यों? क्योंकि आपने देख सकते हैं कि श्वसन हम सांस लेते हैं, सांस लेने के बाद हमारी बॉडी के अंदर जो है six six S twelve O six यानी ग्लूकोज होता है, वो ऑक्सीजन से रिएक्शन करके बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड वाटर और उष्मा देखने को मिलती है। ठंडक के मौसम में ये आपको सभी ये एच टू के मॉलिक्यूल आपको देखते हैं, मुँह से भाप निकलता हुआ दिखेगा तो और उस हीट का अनुभव आप करते हैं। तो यह चीज़ अपने आप में उष्माक्षेपी अपक्रिया है। आई होप उष्माक्षेपी अपक्रिया आप लोगों को समझ में आ गई होगी। फिर अगर जो हम बात करें वियोजन अपक्रिया की, जिसे डिस डिकम्पोजिशन रिएक्शंस बोलते हैं। वियोजन अपने आप में क्या होता है, कह, कहने का मतलब वियोजन मत, मतलब सही है कि टूटना। तो यह होता है इस इस अभिक्रिया में एक अभिकारक टूट कर दो या दो से अधिक उत्पादों में बदल जाता है। जैसा ए था, ए से बी प्लस सी में बदल गया। ये कई प्रकार से टूटना हो सकता है। पहला जो है उष्मीय वियोजन, उष्मा द्वारा दिए गए ऊर्जा को वियोजित होना। जैसे कि आप देख सकते हैं उष्मा यहाँ पर मिला हुआ है, यहाँ F E F E S O four है जिसे हीट दिया गया, उष्मा दी गई तो F E two O three बना। ये जो F E S O four था ये हरे रंग का था और यहाँ पर जो एफ ई यानी कि F E two O three है ये अपने आप में भूरे रंग का बनता है और एस ओ टू और यानी सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस निकलती हुई मिलती है। एक ही पार्टिकल से देखिए टूट करके दो तीन हो गए। इस तरह को अपने आप में क्या कहते हैं, इसी तरह के रिएक्शंस को अपने आप में वियोजन अपक्रिया कहते हैं। ठीक है, अगर जो हम बात करें नेक्स्ट टॉपिक तो यहाँ पर भी हमारे देख सकते हैं यहाँ चूना पत्थर है, ये भी टूट करके दो भागों में टूट गया। फिर आता है वैद्युत वियोजन। वैद्युत वियोजन वैद्युत धारा देने पर ये वियोजित हो जाते हैं। जैसे आप देख पाते हैं यहाँ पर एक बहुत बढ़िया सा एक्सपेरिमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ आपका एक बीकर है, जिस बीकर यानी परखनली डाली गई है, ग्रे और ग्रेफाइट का रॉड यहाँ पर दोनों बीच में है और यहाँ पर कैथोड लगाया गया, एनोड लगाया गया, कैथोड लगाया गया, पानी है बीच में और उसके बाद हाइड्रोजन गैस एक तरफ से निकलती है, एक तरफ से ऑक्सीजन गैस निकलती है। क्योंकि हमने पता है कि बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, तो अब देखो जैसे एच टू ओ जब आयनाइज होगा तो एक पार्ट एच और ओ एच में टूटता है, फिर बाद में ये आयनाइज होकर के भी एच प्लस जो है और एक एच प्लस इसे इलेक्ट्रॉन लेगा जिससे अपने आप में एच टू बदलता है। ऑक्सीजन भी यही प्रोसेस यूज करके अपने आप में ओ टू बदलता है। तो ओ टू जो होता है अपने आप में देखेंगे तो ओ टू क्या होता है, यानी ऑक्सीजन जो होता है वो इधर की साइड में यानी कि एनोड की साइड में यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन निकलता हुआ मिलेगा और कैथोड के साइड में आपका हाइड्रोजन देखने को मिलेगा। आई होप समझ में आ गया होगा कि ये विद्युत वियोजन कैसे होता है। ठीक है, ऊपर रिएक्शन भी दिया हुआ है, ऊपर रिएक्शन भी आप देख सकते हैं। फिर आपका आता है प्रकाशीय वियोजन। प्रकाशीय माने टेम्परेचर देते हैं, कुछ वियोजित हो जाते हैं। तो सूर्य का प्रकाश जो है उपस्थिति में वियोजित होना यानी प्रकाशीय वियोजन कहलाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं टू ए जी सी एल सूर्य का प्रकाश लिया गया है यहाँ पर, ए जी प्लस ए जी अलग हो गया, सी एल टू अलग हो गया। ए जी बी आर आपका है, सिल्वर ब्रोमाइड आपका है जो सूर्य का प्रकाश लेता है, और ए जी अलग हो गया, बी आर टू अलग हो गया। ये भी आपका एग्जाम्पल है। अगर जो हम बात करें यहाँ पर इस अपक्रिया का उपयोग जो है श्यामा फोटो यानी कि श्यामा श्वेत फोटोग्राफी में किया जाता है, ब्लैक एंड व्हाइट फोटो में किया जाता है। ये जो अपक्रिया आपका है इसका प्रयोग, ठीक है। बात करें उष्मा शोषी अपक्रिया, क्योंकि आप देख रहे हैं बार बार उष्मा लेने की बात हो रही है, तो ऐसे अपक्रिया जिसमें उष्मा ली जाती हो उसे उष्मा शोषी अपक्रिया कहलाते हैं। जिन अपक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए उष्मा या प्रकाश या विद्युत ऊर्जा ली जाती है उसे उष्माशोषी अपक्रिया कहते हैं। यानी ऊपर जितने भी एग्जाम्पल आप देख रहे हैं सब उष्माशोषी अपक्रिया के ही एग्जाम्पल हैं। अब हम नेक्स्ट अगर जो बात करें अपक्रिया की, जो आता है विस्थापन अपक्रिया, जिसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। इससे पहले हम बात करें कि यह विस्थापन अपक्रिया क्या होती है, तो यह होता है कि कम जो अधिक क्रियाशील जो तत्व है, कम क्रियाशील तत्व को उनके यौगिकों में से हट हटा देता है। ये अपने आप में क्या होता है, विस्थापन अपक्रिया, यानी more reactive elements less reactive elements को क्या करते हैं उसकी जगह से रिप्लेस कर देते हैं। जैसे एफ ई जो है मोर रिएक्टिव है, सी एस ओ फोर से रिएक्शन करेगा तो एफ ई इसको हटा देगा और बनेगा F E S O four और सी यू अलग हो जाता है। यहाँ पर देखने को मिलेगा। आई होप ये वीडियो समझ में आ आप लोगों को समझ में आ रहा है।
अगर जो हम बात करें लोहे की कील जो है भूरे रंग के कॉपर जम जाते हैं, सी यू एस ओ फोर नीले रंग का हो जाता है, नीले रंग का हरा हो जाता है, एफ ई एस ओ फोर का निर्माण होता है, जैसा ऊपर दिया था, रिएक्शन समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है। अब बात करें जिंक का, तो जडन जो है zinc C U S O four से रिएक्शन करके बनाता है, Z N S O four plus S C U अलग हो जाता है। जिंक कॉपर से अधिक क्रियाशील है इसलिए इसको रिप्लेस कर पाता है, ये अपने आप में होता है विस्थापन अपक्रिया। फिर आता है द्विविस्थापन अपक्रिया, क्या होता है, double displacement reaction. Double displacement मतलब होता है इन अपक्रियाओं में उत्पादों का निर्माण दो यौगिकों के बीच में आयनों का आदान प्रदान होता है, यानी एक दूसरे आयन एक्सचेंजिंग करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं N A two S O four, ये एस ओ फोर है, यहाँ पर मिस्टेक हो गया, N A two S O four plus का B A C L two gives B S O four plus का एन ए सी एल यहाँ बना हुआ है, यानी एन ए जो है आयनाइज हुआ है एन ए प्लस में और एस ओ फोर माइनस में, माइनस टू में, एन ए प्लस में, और अपने आप में बी ए जो है प्लस टू में आयनाइज हुआ है और उसके बाद सी एल, बी ए मतलब बेरियम और सी एल माइनस में। अब एन ए जो है सी एल के साथ जाएगा, निकलेगा एन ए सी एल, और बी ए जो है एस ओ फोर के साथ जाएगा, बनेगा बी ए एस ओ फोर। तो यानी देख सकते हैं आप सोडियम, यहाँ पर क्या होता है कि अपने आप में ये जो बेरियम सल्फेट है ये कहीं ना कहीं श्वेत रंग का जो है अवक्षेप बनाता है, तो ये प्रिसिपिटेशन रिएक्शन का भी काम करता है, यानी अवक्षेपीकरण अपक्रिया यानी अवक्षेपण अपक्रिया के नाम से भी देखने को मिलता है। यानी द्विस्थापन अपक्रिया अपने अपने आप में अवक्षेप अपक्रिया के नाम से भी देखने को मिलता है। अब हम बात करें अगर जो अपचयन, उपचयन और अपचयन क्या होता है। उपचयन को ऑक्सीकरण भी कहते हैं, आप याद रखिएगा, ऑक्सीडेशन जिसे कहते हैं। उपचयन का मतलब होता है जब किसी तत्व में ऑक्सीजन का जुड़ाव, ऑक्सीजन जुड़ाव हो तो अपने आप में उसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा यानी उपचयन होगा। और जब किसी तत्व में से हाइड्रोजन का हास्य हो तो अपने आप में उसका अपचयन होता है। जैसे आप देखेंगे तो यहाँ ऑक्सीडेशन का मतलब होता है ऑक्सीजन का जुड़ाव होना और हाइड्रोजन का निकास होना। एक और प्रोसेस है जो मॉडल कॉन्सेप्ट बेस होता है, इलेक्ट्रॉन का निकास होना। इलेक्ट्रॉन निकास की बात करें तो जैसे आपने देखा सोडियम है, इलेवन इलेक्ट्रॉन होता है, सोडियम ने एन ए प्लस बनाया और एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया, तो अब प्लस होने के साथ साथ इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकलना, तो ये अपने आप में होता है ऑक्सीडेशन। अब यहाँ देखेंगे तो एग्जाम्पल भी इसका दिया हुआ कि सी में कार्बन में ऑक्सीजन जुड़ रहा है, तो यानी इसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा, जैसा यहाँ बताया है जुड़ाव होना। यहाँ पर भी अपने आप में ऑक्सीडेशन होगा। सभी प्रोसेस ऑक्सीडेशन के एग्जाम्पल आप लोगों को देखने को मिलते हैं, यानी उपचयन के एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब बात करें अपचयन के बारे में, तो अपचयन में सेम ऑक्सीकरण का उल्टा होता है। अगर जो बात करें रिडक्शन के बारे में, तो रिडक्शन नहीं अपचयन के बारे में, तो यहाँ पर होता है क्या, हाइड्रोजन का जुड़ाव होना और ऑक्सीजन, जैसे यहाँ पर बताया गया था कि हाइड्रोजन की वृद्धि होती है यानी हाइड्रोजन का जुड़ाव होता है और ऑक्सीजन का निकास होना, सेम उसी का उल्टा, और इलेक्ट्रॉन का जो होता है वो जुड़ाव होना होता है, इलेक्ट्रॉन जुड़ते हैं अंदर आकर के। तो अब जैसे क्लोरीन है, क्लोरीन क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन लेगा, Cl बनाएगा अपने आप में माइनस, तो इस कंडीशन में रिडक्शन इसका होता है। अब यहाँ देखेंगे तो रिडक्शन का प्रोसेस ऐसे ही देखने को मिलता है। अब बात आती है कि रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, तो रिडक्शन जहाँ रिडक्शन वहाँ ऑक्सीडेशन दोनों एक साथ होगी तो उसी रिएक्शन को बोलते हैं रिडॉक्स अपक्रिया। यानी इस अपक्रिया में उपचयन और अपचयन दोनों एक ही साथ होते हैं तो उसे उपचयन अपक्रिया यानी रिडॉक्स अपक्रिया के देखने को मिलती है, जहाँ उपचयन और अपचयन दोनों एक साथ ही क्रिया संपन्न होती हो। जैसे आप देख पा रहे हैं कि जो है सी यू ओ प्लस का एस टू रिएक्शन करके बना रहा है सी यू प्लस का एस टू। अब यहाँ चार्ज आप देख सकते हैं, सी यू यहाँ पर प्लस टू है, इसका माइनस टू है, इसका जीरो, यहाँ सी यू जीरो बना रहा है तो सी यू जीरो देखिए प्लस टू से जीरो हो गया, इनकी ऑक्सीडेशन नंबर जो हो रही है अपने आप में क्या हो रहा है कि ऑक्सीडेशन नंबर में कमी आ रही है, यानी कि यहाँ पर दो था यहाँ पर जीरो हुआ, तो ये अपने आप में इसका हो गया रिडक्शन। जिसका रिडक्शन होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाता है, यानी सी यू ओ जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यानी ऑक्सीकारक कहलाता है। और एच टू जो है यहाँ पर देखेंगे तो आप प्लस का वन हुआ, यानी इसका हो गया ऑक्सीडेशन, जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाएगा। एक बार याद रखिएगा, जिसका रिडक्शन होगा वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट कहलाता है। एकदम सेम उसी का उल्टा, जिसका ऑक्सीडेशन वो रिड्यूसिंग एजेंट, जिसका रिडक्शन वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। आपको ये समझ में आ गया होगा कि रेडॉक्स अपक्रिया क्या होती है। अब हम बात करें अगर जो कि जो रेडॉक्स अपक्रिया है, ठीक है, या ऑक्सीकरण अपक्रिया ऑक्सीडेशन है, उसका कहीं ना कहीं हमारे दैनिक जीवन में उपयोग है, उसके बारे में देखते हैं कि दैनिक जीवन में उपचयन यानी ऑक्सीकरण का अपक्रियाओं का प्रभाव क्या है। पहला प्रभाव जो है वो संक्षारण में देखने को मिलता है, जिसे कोरोजन बोलते हैं। जब कोई धातु आर्द्रता अम्ल आदि के संपर्क में आती है तो उसमें धातुओं की परत ऊपर जो होती है, ऊपरी परत जो है कमजोर हो जाता है, जिससे संक्षारण देखने को मिलता है। अब ये संक्षारण कई तरीके से हो सकता है, जैसे लोहे की वस्तुओं पर जंग लगता है, चांदी, चांदी के जो है लोहे की वस्तुओं में जंग लग जाएगा, चांदी के ऊपर भी काली रंग की परत जम जाती है, साथ ही साथ तांबे के बर्तनों पर हरी रंग की परत जम जाती है। यह क्रिया अपने आप में संक्षारण का एक उदाहरण है अपने आप में। अगर जो मैं बात करूँ, ये है आयरन, और देखिए मॉइस्चर यानी नमी के कंडीशन में ये रिएक्शन करके बनाता है F E two O three into X H two O. तो अपने आप में F E two O three into X H two O अपने आप में रस्ट का फॉर्मूला यानी जंग का फॉर्मूला होता है। यसद लेपन क्या होता है? यसद लेपन या वैद्युत लेपन और पेंट करके संक्षारण से आदि वस्तुओं को बचा, जैसे कोरोजन जो आपका लगातार हो रहा है संक्षारण, इस क्रिया को जो है यसद लेपन प्रोसेस से या हम उसे पेंट कर दें, जिस प्रोसेस से हम जो होता है संक्षारण की क्रिया को होने से बचा सकते हैं। फिर बात आती है विकृत गंधिता क्या होती है, रेसिडेंसी क्या होता है। तो विकृत गंधिता वो होती है जो वसायुक्त और तैलीय खाद्य सामग्री वायु के संपर्क में आने पर यह अपचयित हो जाती है, जिसके कारण उनका स्वाद जो है और गंध बदल जाता है। यह अपने आप में विकृत गंधिता कहलाती है। जैसे आपने चिप्स के पैकेट में देखा होगा, थोड़ा सा भी लीकेज होगा तो अपने आप में खराब हो जाता है, सीलन उसके अंदर आ जाती है, जिससे वो खराब हो जाता है, वो खाने योग्य नहीं रह जाता। तो यह अपने आप में क्रिया जो है विकृत गंधिता कहलाती है। विकृत गंधिता को रोकने का उपाय भी है, जिसमें प्रति ऑक्सीकारक का उपयोग कर देंगे, एंटीऑक्सीडेंट का यूज कर देंगे, जिससे वह जो है विकृत गंधिता नहीं हो पाएगी। उसके बाद करें वायुरुद्ध बर्तनों में खाद्य सामग-, सामग्री का रखना, जैसे प्लास्टिक में आपने देखा होगा रखा जाता है चिप्स को, ठीक है, वो भी तेली पदार्थ है। वायु के स्थान पर नाइट्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस इसलिए रखा जाता है क्योंकि नाइट्रोजन गैस रखने से वो रिएक्शंस उसमें से नहीं करता, मॉइस्चर उससे रिएक्शन करता, ऑक्सीजन रिएक्शंस कर लेते हैं, जिससे उसका जो, जो ऑयली पार्ट है वो रिएक्शन रिएक्टेंट में आ जाता है, जिससे वो खराब हो जाता है धीरे-धीरे। लेकिन नाइट्रोजन करता नहीं, इसलिए है। शीतलन प्रोसेस से भी हम इसे यूज कर सकते हैं, रेफ्रिज में भी रख के उसे हम बता सकते हैं। ये पूरा का पूरा चैप्टर आप लोगों का क्लियर होता है वन short वीडियो में। आई होप ये चैप्टर आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इस चैप्टर में हमने पूरे के पूरे टर्म लिए जो टर्म इसके अंदर होने चाहिए। अगर जो वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। साथ ही साथ आप जितने भी आपके जितने आपके सहपाठी हैं सभी के पास ये वीडियो को शेयर कीजिएगा, जिससे उनका भी हेल्प हो सके। धन्यवाद, जय हिंद।